एकता कपूर की शो nagin six लगातार टी आर पी की दुनिया में धमाल पर धमाल मचा रहा है। शो अपने ट्विस्ट एंड टर्न्स के कारण टी आर पी की रेस में भी टॉप पर आ गया है। nagin six में प्रथा यानी tejaswiprakash और महक यानी महक चहल ने अपनी नागिन अवतार से लोगों का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन अब इस शो में लाल नागिन की एंट्री हो चुकी है, जिसे Rashmi Desai प्ले कर रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, लाल नागिन की इस रोल के लिए पहले Rashmi Desai नहीं थी मेकर्स की पहली पसंद, बल्कि Rashmi Desai से पहले ऐसी कई अभिनेत्रियों को लाल नागिन की इस रोल के लिए अप्रोच किया गया था। आइए जानते हैं कौन कौन सी है ये अभिनेत्रियां जो इस लिस्ट में शामिल हैं। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है माहिरा शर्मा का। ये पहली बार नहीं है जहां माहिरा शर्मा को nagin six में नागिन बनने के लिए ऑफर किया गया, बल्कि पहले भी माहिरा शर्मा को महक चहल का नागिन रोल ऑफर किया गया था। हालांकि ऑडिशन राउंड में माहिरा शर्मा में वो बात नहीं दिखी, जिस वजह से वो शो के लिए फाइनल नहीं हो पाई। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें, माहिरा शर्मा को फिर एक बार nagin six में नागिन के किरदार के लिए अप्रोच किया गया था। हालांकि इस बार माहिरा शर्मा को महक के रोल के लिए नहीं, बल्कि nagin six में लाल नागिन का रोल ऑफर किया गया था। लेकिन इस बार माहिरा शर्मा ने इस रोल को करने से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि उनका कहना है कि वो अब किसी दूसरे प्रोजेक्ट को लेकर बिजी है, इसीलिए उनके पास nagin six को लेकर कोई भी टाइम नहीं। वेल, ये कहना गलत नहीं होगा, पहले मेकर्स ने माहिरा शर्मा को नागिन के रोल के लिए रिजेक्ट किया था, लेकिन अब माहिरा शर्मा ने मेकर्स को। दूसरा नाम है जैस्मीन भसीन का। nagin six में माहिरा शर्मा के बाद जैस्मीन भसीन को nagin six में लाल नागिन का रोल ऑफर हुआ था, लेकिन जैस्मीन भसीन ने इस किरदार को करने से साफ इनकार कर दिया। हालांकि इस बात का अब तक खुलासा नहीं हो पाई है कि आखिरकार जैस्मीन भसीन ने एकता कपूर के सुपर शो nagin six में नागिन बनने से क्यों इनकार किया। वेल, आपकी जानकारी के लिए बता दें, जैस्मीन भसीन nagin सीजन फोर में भी नजर आ चुकी है, जहां उन्होंने नयनतारा का रोल प्ले किया था। तीसरा नाम है गायत्री का। आपकी जानकारी के लिए बता दें, गायत्री फिलहाल nagin six में रीम का किरदार निभा रही है, जो कि ऋषभ की एक्स गर्लफ्रेंड है। सुनने में आ रहा था कि मेकर्स ने लाल नागिन के रोल के लिए पहले गायत्री को ही फाइनल किया था, इसलिए इससे जुड़े उनके कई लुक्स भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुए थे। यहाँ तक लाल नागिन से जुड़ी कुछ खबरें गायत्री ने अपनी Instagram स्टोरी पर भी शेयर किया था, लेकिन बाद में मेकर्स ने रिम की रोल को कोई भी चेंज न करते हुए उसकी जगह Rashmi Desai को लाल नागिन का रोल ऑफर किया। वेल, जैसे ही Rashmi Desai को nagin six में लाल नागिन का रोल ऑफर हुआ, उन्होंने बिना देर की ही इस रोल को करने के लिए हामी भर दी। इससे पहले Rashmi Desai नागिन फोर में भी नजर आ चुकी है, जहां उन्होंने शलाका नाम की नेगेटिव कैरेक्टर प्ले किया था। एकता कपूर के पास लाल नागिन के किरदार के लिए Rashmi Desai के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन न होने के कारण एकता कपूर ने कहानी के कॉन्सेप्ट को चेंज करते हुए लाल नागिन की कहानी को सीजन फोर के किरदार शलाका से जोड़ दिया।
वेल, nagin six में Rashmi Desai शलाका तो नहीं है, लेकिन चिंगिस्तान की दुश्मनों द्वारा बनाई गई एक इच्छाधारी नागिन है जिसको असुरों ने सीजन फोर की शलाका का चेहरा दिया है। खास बात यह है कि लाल नागिन से जुड़े दो एपिसोड टेलीविजन पर ऑन एयर हो चुके हैं, जिसे देख ऑडियंस से अच्छा खासा रिस्पॉन्स भी मिलते हुए देखा जा रहा है। बता दें कि nagin six में कदम रखने वाले लाल नागिन उन असुरों में से एक है जिन्होंने इस देश को महामारी में तब्दील किया है। वेल, Rashmi Desai द्वारा निभाई जा रही लाल नागिन के किरदार आपको कैसा लग रहा है, प्लीज comment करके जरूर बताएं। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।